नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24, मैं हूं नीरज कुमार। वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। पीएम नरेंद्र मोदी आज 9वें रायसीना डायलॉग का उद्घाटन करेंगे। इस डायलॉग में मुख्य अतिथि के तौर पर ग्रीस के प्रधानमंत्री कायरियाकोस मित्सोताकिस हैं। बता दें कि 15 साल बाद ग्रीस का कोई प्रधानमंत्री भारत के दौरे पर आए हैं। किसान संगठनों द्वारा मोदी सरकार के ऑफर को ठुकराने के बाद आज किसान पंजाब के सिंघू बॉर्डर से हरियाणा में प्रवेश करने की तैयारी करेंगे, जहां किसान संगठनों ने बैरिकेड को तोड़ने के लिए पॉपलेन और जेसीबी लगवाए हैं। वहीं पंजाब किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के नेता सरवन सिंह पंधेर ने कहा है कि हम आज 11 बजे दिल्ली हर हाल में कूच करेंगे। kisan andolan को लेकर कांग्रेसी नेता rahul gandhi ने कहा कि भ्रम फैला रही है मोदी सरकार, MSP से बजट पर नहीं पड़ेगा कोई बोझ। बिहार भाजपा आज से THE MODI CONCLAVE का आयोजन करने जा रहा है, जहां इसमें केंद्रीय ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह, बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा समेत बिहार भाजपा के तमाम दिग्गज नेता हिस्सा लेंगे और मोदी सरकार के 10 साल के कार्यक्रमों की उपलब्धि जनता के बीच ले जाएंगे। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला आज एक दिवसीय दौरे पर श्री गंगानगर आएंगे, जहां वे जिले में कई स्थानों पर कार्यक्रम में भाग लेंगे। आज उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में होगी उत्तराखंड कैबिनेट की बैठक, जहां वित्त वर्ष 2023-24 के लिए विधानसभा में बजट पेश करने पर होगी चर्चा। आज हरियाणा में बीजेपी दफ्तरों का घेराव करेंगे किसान नेता। इसके बाद 22 फरवरी को राष्ट्रीय बैठक कर आगे के आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जाएगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज़ को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज़ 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 लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ आज गोरखपुर में लोगों को गीडा आवासीय योजना का उपहार देंगे। इससे साढ़े सात सौ लोगों को रोजगार मिलेगा। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ साढ़े चार हजार युवाओं को स्मार्ट कार्ड और टैबलेट भी वितरित करेंगे। चंडीगढ़ मेयर मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कांग्रेसी नेता rahul gandhi ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि लोकतंत्र की हत्या की भाजपाइयों की साजिश में मसीह सिर्फ मोहरा है, इनके पीछे मोदी का चेहरा है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, सर्वोच्च अदालत ने भाजपा की तानाशाही चंगुल से लोकतंत्र को बचाया। उधर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लोकतंत्र की जीत बताया। समाजवादी पार्टी ने यूपी में कांग्रेस को झटका देते हुए लोकसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की तीसरी लिस्ट जारी कर दी, जहां बदायूं से शिवपाल सिंह यादव चुनाव लड़ेंगे। वहीं पार्टी ने पहली लिस्ट में इस सीट पर धर्मेंद्र यादव को मैदान में उतारा था।
बिहार के सरकारी विद्यालयों की कार्य अवधि सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक ही होगी, जहां मुख्यमंत्री ने विधानसभा में मंगलवार को प्रश्नकाल के दौरान जवाब देते हुए खुद घोषणा किया। बता दें कि सरकारी स्कूल सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खोलने के आदेश शिक्षा सचिव के के पाठक ने दिया था, जिसके बाद शिक्षकों में रोष था। शंभू बॉर्डर पर किसानों के प्रदर्शन के बीच वहां तैनात हरियाणा पुलिस के एक जवान ईएसआई कौशल कुमार की तबीयत बिगड़ गई, जिसे हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जहां उसका निधन हो गया। वहीं इससे पहले 16 फरवरी को भी जीआरपी के एक जवान का निधन हो गया था। कांग्रेसी नेता राहुल गांधी को झारखंड हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है, जहां जस्टिस अंबुज नाथ की अदालत ने भाजपा नेता अमित शाह के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी मामले में निचली अदालत के संज्ञान को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया। मध्य प्रदेश के देवास जिले में उज्जैन के एक दलित युवक के साथ मारपीट की घटना सामने आई है, जहां आरोपी ने युवक से पैर पकड़वाए और नाक रगड़वाए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इसके बाद देवास थाना पुलिस ने मुख्य आरोपी शंभू राजपूत समेत तीन को गिरफ्तार कर लिया। हिमाचल प्रदेश के पूर्व सीएम जयराम ठाकुर ने सरकार पर जोरदार हमला करते हुए कहा कि हिमाचल की आबकारी नीति दिल्ली के शराब घोटाले के तरह ही है। पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने पिछले सप्ताह जारी एक अधिकारी के आदेश को चरवाहों के खिलाफ अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल करने के लिए उक्त अधिकारी पर एक्शन लेने की मांग की है। बता दें कि डीएफओ ने बीते दिनों वसीर अहमद नाम के वन रक्षक को ड्यूटी पर वर्दी के जगह पारंपरिक कश्मीरी पोशाक पहनने के कारण निलंबित कर दिया था। बंगाल में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने आईपीएस अधिकारी के उस आरोपों को खारिज करते हुए साफ कहा कि हमने या हमारे किसी नेता ने उन्हें खालिस्तानी नहीं कहा था। उन्होंने उक्त अधिकारी पर अपना कर्तव्य नहीं निभाने और झूठी खबरें फैलाने का आरोप लगाया। महाराष्ट्र विधानसभा में मराठा आरक्षण को मंजूरी देने के बाद महाराष्ट्र के मराठा समाज में खुशियों का माहौल है। बता दें कि कल महाराष्ट्र विधानसभा ने मराठाओं के लिए 10% आरक्षण के प्रावधान को मंजूरी दे दिया है। गुजरात के सूरत के एक शख्स को प्रेम जाल में फंसाकर लाखों रुपए चुराने वाले बंटी और बबली को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उसके साथ पुलिस ने चोरी किए गए 70 लाख और पचास हजार रुपए भी बरामद किए। बता दें कि आरोपी महिला दो बच्चे की मां है। उसने अपने प्रेमी के साथ मिलकर मकान मालिक के घर से छियानवे लाख रुपए चुराए और वारदात के बाद फरार हो गए। राजस्थान एसओजी ने पेपर लीक मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए नेपाल बॉर्डर से आरोपी हर्षवर्धन मीना को गिरफ्तार किया। वहीं मीना के सहयोगी राजेंद्र यादव को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सुहत पंचायत के वार्ड नंबर 12 निवासी स्वर्गीय सोहनलाल शाह के करीब 60 वर्षीय पुत्र अरुण शाह का गुड़गांव में एक्सीडेंट के बाद इलाज के दौरान 14 फरवरी को मौत हो गया, जिस कारण उनके परिवार के भरण पोषण की अब संकट उत्पन्न हो गई है, जिस कारण उनके परिवार के भरण पोषण का संकट उत्पन्न हो गया है, क्योंकि उसकी पत्नी काम करने में अक्षम है और पुत्र मानसिक रूप से सही नहीं है। महोबा जनपद के तहसील कुलपहाड़ के किसानों की चने की फसल मौसम के मार के कारण नष्ट हो गई, जिस कारण किसानों ने प्रशासन से मुआवजा देने की मांग की है। रिश्वतखोर लेखपाल चढ़ा एंटी करप्शन टीम के हत्थे, जहां बीकापुर तहसील में तैनात लेखपाल मोतीलाल यादव को पाँच हजार रुपए के रिश्वत लेते एंटी करप्शन की टीम ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया। दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने न्यूज़ को लाइक किया है और कमेंट भी किया है, लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी हैं जिन्होंने न्यूज़ को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज़ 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 वे भी न्यूज़ को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर भी कर दें। और तो ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।